आजादी का अमरत महाउच्सव मनाईए अपने घरों के उपर तिरंगा जंडा लगाई है अपने प्रोफाइल फोटो में डीपी के अंदर तिरंगे की फोटो लगाई है देश वक्ती का सर्टिफेट दीजिए लेकिन कोई खुल्याम कर रहा है कोई खुल्याम कर रहा है नत्तुराम गोड से की तिरंगे के साथ में यात्रा निकाली जा रही है और ये कोई कोन है? ये कोई है हिंदु महासभा हिंदु महासभा ने देश की आजादी के पिछत्तरवे सुतंतरदा दिवस के मोके के उपर राश्पिता महात्मा गांदी के हत्यारे की तिरंगे के साथ में यात्रा निकाल दे इससे बड़ा और क्या हो सकता है और मौदी जी एक तरफ जो है वो जब लाल के लिए से कल बोल रहे थे तो क्या कुछ नहीं कहा उन्होंने लेकिन यहां पर उत्तर प्रदेश की सरकार डवल इंजन की भजपा की सरकार योगे जितनाक की सरकार क्या कुछ कर पाएगी देखिए मैं आपको ख़बर दिखाता हूँ जाकिरली त्यागी है पत्रकार इन्होंने ट्वीट किया है मुझफर नगर में हिंदू महासभाने गांदी जी के हत्यारे नाथुराम गोड़से की तस्वीर के साथ में निकाली तरंगा यात्रा अब जड़ा फुल स्क्रीन के उपर आप देखिए ये वीडियो में आपको क्या सुना हूँ विश्व हिंदू महासभा जो है वो यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप क्या कहेंगे इसको आप इसको बताइए कि क्या कहेंगे किस तरह से जो है वो यात्रा निकाली जा रही है खुले आम यात्रा निकाली जा रही है कोई इनके उपर कारवाई कर सकता है क्या मोदी जी ने कहा था एक बार इसी नत्राम गोड से को जो है महिमा मंदन किया था प्रग्या ठाकुर ने और मोदी जी ने कहा था मैं मन से माफ नहीं कर पाऊंगा मोधी जी आप कम से कम देश वासियों को इतना तो मत बर्गलाईए मैं एक सीधा सवाल बीजेपी के समर्थों को से पूछना चाहता हूँ आप ये बताईए या तो बीजेपी से बोल करके कहे करके मातमा गांधी को उनको राष्टता का दरज़च खतम कर दिया जाए और कह दिया जाए बीजेपी की तरफ से कि हाँ हम नत्रम गोड़से को मानते हैं मातमा गांधी को नहीं मानते है या अगर मौधी जी देश की लाल के लिए से ख़ड़ेों करके अगर वो मात्मा कांदी का नाम लेते हैं नमन करते हैं वहाँ पर बापू की सरधांजली देते हैं जाकरके तो फिर ये क्या हो रहा है बताईए आप इस बात को और मोधी जी जब बात कर रहे थे कल जब बात किया उन्होंने मोधी जी ने तो बड़ा 2047 सक का जो है वो बता रहे थे खाका खींच के बता रहे थे लेकिन ये 1947 से लगाता महिमा मंदन होता हुआ चला आ रहा है इस पर कोई बात नहीं करेगा देखिए वरे ये वसीम अकरम त्यागी हैं दूसरे पत्रकार हैं इन्होंने भी लिखा है मुझफण अगर में हिंदू महासमाने गांदी जी के हत्यारे नातुराम गोर्षे की तस्वीर के साथ निकाली तरंगा यात्रा अब देखना यह है कि यूपी पुलिस क्या कारवाई करती है कोई उम्मीद है कि यूपी पुलिस इस पर कारवाई करेगी बताई आप इसको आज आप अजादी का अमरत माउसो मना रहे हैं और राश्पिदा महात्मा गांदी के हत्यारे की नातुराम गोर्षे किस तरह से याता निकल रही है अब इससे जदा जो है वो दिखाने बताने चुपाने के लिए क्या बचा है कई पर कोई परदा बचा ही नहीं है और ये पहली बार नहीं है कि हिंदू महासवा ने ऐसा पहली बार क्या हो अखिल भारतिय हिंदू महासवा के परदेश अध्यक्स योगेंदर वर्मा का बयान गांदी जी 30 लाख लोगों के हत्यारे थे देश की करंसी से गांदी जी की फोटो हटा दी जाए तो ये 2019 में जब भी डबल इंजिन की भाजपा की ही सरकार चल रहे थी योगी मुख्य मंतरी थे मोधी प्रदान मंतरी थे और ये दोबारा से जो है वो आ गए है दूसरा देखी इनका ट्वीट में आपको इसी में आगए है गांदी जी का देश आजाद कराने में कोई योगदान नहीं रहा है योगेंदर वर्मा साध्वी प्रग्या के बयान का भी अखिल भारती है हिंदू महासवा ने किया समर्थन तो वो जो बयान दिया था उन्होंने ताज़ा ताज़ा जिस पर मोधी जी ने काता मैं मन से माफ नहीं कर पाऊंगा और उसका विस्समर्थन ये लोग कर रहे थे तो सीधे तोर पर देखे सीधे तोर पर जेखे आप ये हिंदू महासवा जो है वो अपने आपको कैसे प्रोजेक्ट करती है ये पत्रकार विसाल प्रजापती है और इन्होंने ये एक मार्च 2022 की ट्वीट किया हुआ है और इसमें लिखा हुआ है कि मुझफर नगर में हिंदू महासवा की कारी-कारी राष्ट्य जेक्स योगेंदर वर्मा जिनका भी मैंने जिकर किया है एवं अखिल भारते हिंदू सक्ती दल के राष्ट्य महासचिव अरुन परताप सिंग ने सिव चोख हनुमान मंदिर में महाराज यतिर संगरनजी का स्वागत कर असिरवाद लिया साथ में हेमंत गुरोवर सचीन जोगी आस्तोस खन्ना भी मोजूद रहे अब गंगादारी सक्तिमान है तो फिर कोन किस पर क्या कारवाई करेगा बतढ़े आप इस बात को दरसल इसे लोगों के ऊपर कारवाई करके भाजपा को अपनी रैलिया घाली थोड़ी ने करवा ली है ये वही लोग हैं जो भाजपा की रैलियों के लिए बसे भठते हैं इस सिरिकांट चागी जैसा लोग गिर्फतार हो गए, क्योंकि वो मामला सोसल मीडिया पर वाइरल हो गया, और ये वीडियो अकर वाइरल हो भी जाएगी, तो अभी इस पर कोई कारवाई नहीं होगी, क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ है, देश ने हचम कर लिया इस बात क हाँ, मोदी जी जो है, वो कैमरे के उपर सर्दांजली देते रहेंगे गांधी जी को, लेकिन ये लोग, ये लोग यहाँ पर जो है, वो अपने आप में महिमा मंदन करते रहेंगे गोड़से जी का, कमाल की बात है, और लोगों को इतनी बात समझ में नहीं आ रही है, एक इसी बात देश को समझ में नहीं आ रही है, कि किस तरह से जो है वो, और कल मोदी जी ने, कल मोदी जी जब बोल रहे थे कि महिलाओं का सम्मान करना चीए, उनका गला बराया, रोने को हो गए वो, भाउक हो गए, लाल किले की प्राचीर से, और कमाल की बात है, यही मोदी ज जो है, वो देश की संसद में खड़े हो करके ठाके लगवा रहे थे, कॉंग्रेस की सांसद रहनुका चोदरी के लिए, कि बहुत दिनों बाद में ऐसी रामायन जैसी हसी सुनने को मिली, इतारका के साथ में, और ना जाने किस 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 साथ में जो है, वो दिखाते हैं, और फिर उसके बाद में लाल के लिए से खड़े उकर बहुक हो जाते हैं कि महिलाओं को गाली देने का जो है, चलन बंद करना पड़ेगा, महिलाओं को गाली देना, उसको तो आप बंद करवाने की बात कह रहे हैं, लेकिन सर्याम यहां पर, रस्पिदा मात्मा गान्दी के पर कालिक फोतने का काम किया जा रहा है गाली देने का काम किया जा रहा है इस पर कोई बंद करवाएगा बता ही ज़रा इस बात को और सबसे बड़ी बात यह है मोदी जी जी वह बात कर रहे है 2047 की सीधे सीधे 25 साल की बात कर रहे हो मोदी सरकार ने ही जो अभी तक चल कर के आ आती थी उस पर काम होता था उसको बंद कर दिया कि पंच वर्षी योजना बंद करूं और अभी देश को बता दिया कि हम 25 साल के लिए योजना बना रहे हैं 25 साल के लिए आपको अमरित काल में ले करके जा रहे हैं और मीडिया ऐसी चीजों पर चर्चा नहीं करता है कि कहां पर क्या हो रहा है कहां पर क्या नहीं हो रहा है देखिए साफ और सीधा सवाल ये है कि देश अब तै करें सरकार तो अपने फाइदे के लिए अपने मुनाफे के लिए और सरकार के ये जो पिठ्ठू है वो भी अपने फाइदे के लिए अपने मुनाफे के लिए अपने सम लेकिन कम से कम कुछ लोगों में अकल बची है कुछ लोगों में बचा है कि आने वाले टाइम में हम क्या छोड़ कर जाएंगे अपने बच्चों के लिए क्या गोड से को राज़्पिता बना दिया जाएगा क्या सोची जरा इस बात को आप इसी तरह से मुहमां मंदन चलता 25 साल के मृत काल में आप जीते रहें 25 साल के लिए आपने सोचना समझना जो है खतम कर दिया कि चली 25 साल तक तो लगे रहना है और 25 साल तक लगे रहे करके 2047 में हम बात करेंगे तब कुछ और जुन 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 पकड़ना दिया जाएगा और गोड से को एक दिन राश्पिता बना दिया जाएगा जिस तरह से ट्रेंड चल रहा है तो सोचना वो देश के लोगों को है क्योंकि बाकी सब लोग अपना काम कर रहे हैं अब देश के लोग क्या काम करवाना चाहते हैं क्या देश के लोग आने वाले अपने पीडियों के लिए राश्पिता महात्मा लोगों तक सच पहुचना बहुत जरूरी है इस वीडियो को लेकर इस खबर को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स अपने राय जरूर दें और जितने तमाम खबरों के लिए ओनलाइन उजिने सब्सक्राइब करें साथ में जो बैल आइकन घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे को डिपलोड करें उसके नोड़ फेसन आपको तुरंद मिल सकें धन्यवाद